स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की तरफ से एक सरकारी नौकरी जारी की जा चुकी है, जिसके कि ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे एंड ऑल इंडिया कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल होंगे फॉर्म भरने के लिए। इस वैकेंसी में ITI और डिप्लोमा कैंडिडेट्स को मौका दिया गया अलग अलग पोस्ट पे। तो आइए देखते हैं वैकेंसी का डिटेल एंड इसका फॉर्म कब से स्टार्ट हो सकता है, उन सब के बारे में यहाँ पे बात करेंगे, जिससे आप लोग आसानी से इस नोटिफिकेशन को पूरा समझ पाएँ और जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हों वो इसका फॉर्म भी फिल कर सकें। तो ये है भर्ती का ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जारी किया गया है वो। इसके बाद आपका Official Website- पे एक डिटेल नोटिस आ जाएगा एंड उसके बाद आपके फॉर्म भरे जाने स्टार्ट हो जाएंगे। वीडियो को सभी तक पहुंचाने के लिए आप एक चीज़ कर सकते हैं, वीडियो पे लाइक वाला जो बटन है उसे प्रेस कर सकते हैं, जिससे सब तक ये वीडियो पहुंच सके। एंड साथ में आपका कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके लिख सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। यहाँ पे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, ग्रुप सी पोस्ट की है। इसके अलावा non gazetted non ministerial post होगी जो एयर विंग की, and group B and C post यहाँ पे है, ये भी नॉन गजेटेड होगी। ये बीएसएफ इंजीनियरिंग सेटअप जो है उसके लिए वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। अब अगर यहाँ पे वैकेंसी में बात करें तो इसमें मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं ग्रुप बी एंड सी में, और वैकेंसी का काउंट थोड़ा सा कम है, लेकिन जो कैंडिडेट्स एलिजिबल होने फॉर्म यहाँ पे जरूर भरना चाहिए, क्योंकि कंपटीशन इनकी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग आप देखेंगे थोड़ा सा यहाँ पे कम रह सकता है। पहली पोस्ट है असिस्टेंट एयरक्राफ्ट मैकेनिक की, जिसमें असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की पोस्ट होगी। रोटरी विंग में आप देखें तो मैकेनिकल एयरफ्रेम एंड इंजन की एक पोस्ट है। एवियोनिक्स इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट या रेडियो रडार्स हैं तो आप पाँच पोस्ट है। एंड फिक्स्ड विंग में आप देखें मैकेनिकल की एक पोस्ट है एंड साथ में यहाँ पे एक है, इसमें डिप्लोमा मांगा जाएगा। ठीक है, पे मैट्रिक्स आपका यहाँ पे लेवल फाइव होगा, उनतीस हज़ार दो सौ आपका बेसिक होगा एंड इनिशियल सैलरी आपकी पैंतालीस हज़ार प्लस यहाँ पे रहने वाली है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की अगर बात करें तो ये सिर्फ आठ है। इसके बाद आप देखेंगे असिस्टेंट रेडियो मैकेनिक की पोस्ट है। इसके अलावा आप देखेंगे कांस्टेबल स्टोरमैन की पोस्ट है, तीन वैकेंसी है। तो ये कुल हो गई यहाँ पे बाईस पोस्ट एयर विंग में। इसके बाद अगर बात करें इंजीनियरिंग सेटअप में जो वैकेंसी है, जो ग्रुप बी की पोस्ट कही जाएगी, यहाँ पे अगर आप वैकेंसी देखेंगे तो पहला यहाँ पे है एसआई वर्क्स में टोटल कितनी वैकेंसी है, तेरह है। फिर एसआई जेई इलेक्ट्रिकल में यहाँ पे कितनी, नौ। वर्क्स में आपका सिविल से डिप्लोमा मांगा जाएगा, यहाँ पे इलेक्ट्रिकल से। फिर ग्रुप सी की पोस्ट आते हैं, इसमें ITI कैंडिडेट्स एलिजिबल होंगे। पहली है हेड कांस्टेबल प्लम्बर की, कितनी वैकेंसी है, टोटल एक वैकेंसी, सिर्फ ओबीसी कैटेगरी में है, तो ओबीसी छात्र यहाँ पे फॉर्म भर पाएंगे। अगली हेड कांस्टेबल कारपेंटर की एक अनरिजर्व कैटेगरी में है, तो यहाँ पे सभी लोग फॉर्म भर सकते हैं, बट आपको अनरिजर्व कैटेगरी में ही फिल करना पड़ेगा। कांस्टेबल जनरेटर ऑपरेटर की है, टोटल ये तेरह वैकेंसी है। इलेक्ट्रीशियन वाले छात्रों को अच्छा मौका मिल रहा है यहाँ पे। कांस्टेबल जनरेटर मैकेनिक की पोस्ट है, चौदह पोस्ट है यहाँ पे, मैकेनिक मोटर व्हीकल है, डीजल मैकेनिक कैंडिडेट्स फॉर्म भर पाएंगे। कांस्टेबल लाइनमैन की टोटल नौ पोस्ट है, तो वैकेंसी अच्छी खासी यहाँ पे। इसमें टेन परसेंट एक्स सर्विसमैन और टेन परसेंट से फोर्टीन टू फिफ्टीन परसेंट यहाँ पे वीमेन कैंडिडेट्स का रिजर्वेशन रहेगा, तो वो चीज़ यहाँ पे दे दी गई है।
पे मैट्रिक्स आपका फोर होगा, पच्चीस हज़ार पाँच सौ इनिशियल जो आपका पेमेंट होगा, ये आप देखिए यहाँ कारपेंटर तक है, नीचे जो ये हेड कांस्टेबल है चूँकि, ठीक है, तो इसमें पे मैट्रिक्स आपकी ज़्यादा है। नीचे जो कांस्टेबल वाली पोस्ट है इसमें पे मैट्रिक्स आपका इक्कीस सात सौ रहेगा। पहली यहाँ देखें अगर प्लम्बर कारपेंटर के केस में तो आपको लगभग इन हैंड सैलरी पैंतीस हज़ार प्लस आएगी, यहाँ पे आपकी सैलरी अप्रॉक्स पैंतीस हज़ार के आसपास आएगी, ठीक है। अब क्वालिफिकेशन यहाँ देख लेते हैं, तो लास्ट डेट जो रहेगी फॉर्म भरने की तीस दिन यहाँ पे दिया जाएगा आपको, जब पब्लिश हो जाएगा नोटिफिकेशन ऑफिशियल वेबसाइट पे उसके बाद से तो फॉर्म जैसे ही स्टार्ट होगा फॉर्म भरने का वीडियो हम आप सबके लिए बना देंगे। वैकेंसी घटाया बढ़ाया भी जा सकता है। यहाँ एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, जैसे असिस्टेंट एयरक्राफ्ट मैकेनिक में आप देखिए थ्री इयर्स का डिप्लोमा मांगा गया है, ठीक है, एंड असिस्टेंट रेडियो मैकेनिक में भी थ्री इयर्स का डिप्लोमा मांगा गया, इसके साथ टू इयर्स का एक्सपीरियंस यहाँ पे प्रेफर किया जाएगा, ठीक है, मतलब एक्सपीरियंस है तब भी भर सकते हैं, नहीं है तो भी आप यहाँ पे भर सकते हैं फॉर्म। कांस्टेबल स्टोरमैन के केस में मैट्रिकुलेशन आपने नहीं दसवीं आपने साइंस साइड से पास की हो, दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस हो स्टोर में, उसके अलावा नॉलेज हो, कंप्यूटर नॉलेज हो आपके पास, तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। सब इंस्पेक्टर वर्क्स में आपके पास तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है, किसमें, सिविल इंजीनियरिंग में, तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। Junior engineer sub inspector electrical में थ्री इयर्स का डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में आप फॉर्म भर सकते हैं। हेड कांस्टेबल प्लम्बर के केस में आपने ITI किया हो प्लम्बर ट्रेड में, तीन साल का आपके पास एक्सपीरियंस हो तो आप फॉर्म भर सकते हैं। हेड कांस्टेबल कारपेंटर में कारपेंटर से आपने ITI किया हो एंड थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस हो रिस्पेक्टिव ट्रेड में किसी रिप्यूटेड फर्म में अच्छी कंपनी में काम करने का, तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। तो जिन कैंडिडेट्स के पास एक्सपीरियंस है उन्हें यहाँ पे काफ़ी अच्छा मौका मिला है एंड उनको यहाँ पे सिलेक्शन में भी आसानी होगी, क्योंकि ITI प्लस एक्सपीरियंस थोड़ा सा कंपटीशन कम हो जाता है फ्रेशर की अपेक्षा। कांस्टेबल जनरेटर ऑपरेटर की बात करें तो यहाँ आपने इलेक्ट्रिकल या वायरमैन या डीजल या मोटर मैकेनिक ट्रेड से अगर ITI किया है, साथ में तीन साल का एक्सपीरियंस है आपके पास, तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। कांस्टेबल जनरेटर मैकेनिक के केस में आपने मैकेनिक मोटर व्हीकल या डीजल मैकेनिक से ITI किया हो, साथ में तीन साल का एक्सपीरियंस हो, तो आप ये फॉर्म भी भर सकते हैं। और कांस्टेबल लाइनमैन के केस में आपने इलेक्ट्रिकल वायरमैन या लाइनमैन ट्रेड में अगर ITI किया हो एंड साथ में आपने तीन साल का एक्सपीरियंस ले रखा हो, तो आप ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। एज लिमिट यहाँ पे दे दी गई है। एज लिमिट की अगर बात करें तो आप यहाँ कांस्टेबल की जो पोस्ट है स्पेशली प्लम्बर के केस में अट्ठारह से पच्चीस साल, कारपेंटर में भी अट्ठारह से पच्चीस, इन सभी में आपको अट्ठारह से पच्चीस साल मिलेगी एज लिमिट, जिसमें एस सी एस टी को पाँच साल, ओ बी सी को तीन साल की एडिशनल अलग से छूट यहाँ पे मिल जाएगी। क्रूशियल डेट एंड ये सारी चीज़ें जो है डिटेल ऑनलाइन एप्लीकेशन जो आएगा, जो उसका क्लोजिंग डेट रहेगा वो रखा जाएगा, मतलब तब तक आपने ITI पास किया हो तब तक आपकी एज लिमिट फुलफिल हो, जो लास्ट डेट होगी, तो आप ये फॉर्म आसानी से फिलअप कर सकते हैं। जैसे ही फॉर्म भरना स्टार्ट होगा हम आप सबके लिए फॉर्म भरने का डिटेल नोटिफिकेशन का वीडियो बना देंगे। ये नोटिफिकेशन अगर आपको चाहिए तो आप टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक है, वहाँ पे आपके साथ हम इसको शेयर कर देंगे। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना, मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में।